हलो दोस्तों मेरे यूट्यूब चनल में आप लोगा फिर से स्वागा थे और आज में बहुत दिलों के बाद ये ओरल का जी एसके ओरल का पार्ट सेवें डाल रहा हूं कि इनकी मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा था तो ये जो कोशन है वो आप लोगो भेरी भेरी इंपोर्टेंट है इस पर आपको प्रॉपर ध्यान देना पढ़ेगा कि क्योंकि यह सेव से रिलेटेट कोशन है अब जब सर्वेर आप से एक्जाम में पूछेगा तो safety से related question में आपको ठोड़ा सा भी गलती नहीं होना चाहिए अगर safety से related question में गलती हुआ तो आपको fail करने की chance पहुँच जादा रखता है तो इसको आप ध्यान से देखिएगे सबसे पहले question number 81 है कि what test is required before using the escape holding to be used escape folding should be proper, securely and supported escape folding जो होना चाहिए वो proper, secure होना चाहिए और supported होना चाहिए sufficient deck level जो उसका deck level होना चाहिए वो sufficient होना चाहिए provide with the safe axis यानि उस पर चड़ने के लिए रास्ता भी safe होना चाहिए उसके बाद जो चोथा होता है वो बहुत ही important है और वो आपका होता है provide with the guard rails each deck यानि जो guard rails होना चाहिए पकड़ने के लिए वो हर एक deck पर होना चाहिए तो चार आइटा में मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ escape folding should be proper, secure and supported do number जो आप answer बोलेंगे वो बोलेंगे provide with the safe axis sufficient deck level provide with the guard rails every deck तो यह मैंने आपको बता दिया escape folding के बारे में escape folding क्या इस पर proper video बना रहे जाए है playlist में खोजी है what are the risks involved in a mooring station यह बहुत ही important होता है क्योंकि जब आप AB बनेंगे या training OS OS बनेंगे तो इसमें बहुत सारा accident होता है इसमें आदमी की जब accident होता है तो सीप को जेटी के साथ along किया जाता है यानि उसके साथ उसको tight यानि mooring operation के द्वारा उसको जेटी से बांगा जाता है तो जब जेटी से हम बांगते हैं तो उसमें क्या क्या rigs involved होते हैं तो इसको ध्यान से सुनिएगा use of the damage rope or damage equipment may be causes of accident अगर आप खराब rope यूज़ करेंगे और खराब mooring equipment यूज़ करेंगे तो accident होने की chance बढ़ जाती है उसके बाद जो आपका एदलिया होता unclear mooring station may be causes of accident जो आपका mooring station हुआ अगर वो unclear हुआ यानि अच्छा तरीका से वो साफ सुत्रा नहीं हुआ तो वहाँ पर भी accident होने की chance आपकी संभावना बढ़ जाती है if the mooring line is old और properly not secure may be causes of accident अगर आपका जो mooring line है वो आपका पुराना हुआ और उसके सांसाथ वो proper jetty के सांथ bits और बुलाड के सांथ secure नहीं हुआ तो may be causes of accident होने की chance बढ़ जाती है if the mooring equipment are not proper work may be causes of accident अगर जो mooring equipment है वो proper work नहीं कर रहा है तभी आपका क्या होगा तो chance बढ़ जाते हैं accident होने के लिए on trend mooring staff may be causes of accident अगर जो आपका mooring staff है और जो crew member है वो on trend है यानि उसको training proper नहीं मिलिये तभी may be causes of accident accident होने की संभावना बढ़ जाती है ठीक bite of a mooring rope may be causes of accident यानि वहाँ पर अगर mooring आपका जो line हुआ mooring rope हुआ अगर वो bite है यानि roll किया हुआ है और उस situation में अगर हम mooring operation करते हैं तो वहाँ पर भी causes of accident होने की संभावना बढ़ जाती है ठीक है इव दो क्रूव आर नोट अवेर दो प्रोपर इसनेप बैक जोन में भी causes of accident अगर देखिए बड़ी-बड़ी रसी होती है बड़ी-बड़ी वायर होती है जिससे जेटी से सीब को बाना जाता है अगर उस पर strain जादा होता है स्वेव आता है लहर आता है तो जहाद हिल्टी दोलती है अगर किसी कान रसी टूड गया या वायर टूड गया तो जितना एरिया कभर करती है उस एरिया को स्नेप बैक जोन करते है अगर वो इस एरिया में स्नेप बैक जोन एरिया में भी कॉज़ेज ऑफ एक्सिडेंट तो सर्वेयर पूछ सकता है कि वाट डूई मीन भाई थे स्नेप बैक जोन तो आपको बताना पड़ेगा स्नेप बैक जोन इस प्रीडिटर्मिनांट प्लेस ओफ एशीव वेर दा पार्टिसिपेटेट मोरिंग रोप और मोरिंग वार रीक वाइल विट ग्रेट भेलो सीटी यह आप ऐसे बोलना पड़ता है तो मैंने आपको बता दिये चलिए फिर से मैं आपको बता जाता हूँ क्या-क्या प्रीकोशन लेना पड़ेगा ऐसे उनक्या युटोन जाता है, युटोन डाया कोूशन वार टाक। जाता किसे कि वाइलो 고शा क्यार competent with cheese छोन खुटोन, बता काषन, वार टांवाम, वार लेक वार लेक वाइलोट is ब पॉट ऱुटोन, मैं पॉटोन, on clear mooring station में भी causes of accident, mooring equipment which not proper use में भी causes of accident और उसके बाद bite of the mooring line में भी causes of accident, ठीक है, crew are not proper training में भी causes of accident तई यह सब होता है, number 18, 83 की बात कर ले, explain making fast of a tug to a ship, बोल रहा है कि explain किजिए कि आप tug से ship को कैसे बान देंगे, ठीक है, जो tug होता है tug से ship को कैसे बाने देंगे, तो इसको ध्यान से सुनिए, explain the making fast of a tug to a ship a tug messenger line taken on the ship through the fair leads to bits or ballards for warping drum, यानि जो tug messenger line होता है उसको fair leads से ले जाकर, warping drum से ले जाकर और bits, ballards में हम लोग क्या करेंगे, बान देंगे a tug messenger line taken on the board of a ship through the fair leads to bits or ballards from warping drum, ठीक है नमर 84 की बात कर लें, what check are required to be done before arriving of a port and a mooring station बोल रहा है कि अगर आपका ship mooring station में जा रहा है तो उससे पहले आप क्या-क्या check करेंगे तो क्या check करेंगे, check the steering system, हमारा steering system काम कर रहा है कि नहीं steering से मेरे को याद आए कि steering system कितने type का होते हैं आप लोग फटा-फट comment करें, मैं देखता हूँ कि आप लोग proper, मेरा video देखते हैं कि नहीं और आप remember करते भी नहीं है, how many type of the steering system, आप लोग फटा-फट comment किजिए उसके बाद check the steering system, check the breeze and engine room equipment is the proper work, keep the necessary flake उसके बाद आपको necessary flake भी वहाँ पर रखना है, उसके बाद keep the ready of derrick और crane आपको derrick और crane भी ready करका महाँ पर रखना पड़ता है, ठीक है, keep the उसके साल साथ आपको क्या keep करना पड़ेगा, keep the gangway और fender ready, आपको gangway यानि गेंगवे जो लेटर है, उसको भी ready करेंगा और fender भी ready करेंगे, keep the ready of the mooring line, heaving line, messenger line, rope stopper, channel stopper, rat guard, etc. for forward and after यह यह चीज़े आपको ready करने पड़ेगे, तो फिर से सुने जिए, check the steering system, check the breeze equipment and engine room is equipment is a proper work, उसके बाद आपको keep the necessary of flag, उसके बाद keep the ready of derrick और crane, keep the ready of gangway and fender, उसके पास keep the ready of messenger line, mooring line, heaving line, channel stopper, rope stopper, rat guard, इन फारवर्वर्ड और आपको यह यह चीज़े आपको ready करने पड़ें 85 के बाद करने, tell theory safety precaution to be follow on the mooring station, बोल रहा है कि mooring station में आपको 3 चीज़े क्या है कि जो आपको proper precaution लेना है, तो पहला होगा must wear the proper PPE, उसके बार होगा never stand bite of the rope, यानि जो rope है, जो गोल बना के रखा हुआ, उस पर आपको कभी भी उस area में खड़ा नहीं हो लाए, क्योंकि अग जो many potent होगा, वो होगा, keep the distance for tighting the mooring line, तीन है, must wear the proper PPE, आपको proper PPE पेनना है, उसके बाद never stand bite of the rope, bite of the rope पर आपको कभी भी stand नहीं खड़ा नहीं होना है, keep the distance between the tighting the mooring line, mooring line जहाँ पर tight हो रहा है, वहाँ पर आपको distance बना कर रखना है, नमर 86 की बार को रहे है, what are the safety precautions to be followed when the transforming rope from drum to bullard, बोल रहा है कि रोप को, रोप को transfer करने आपको क्या precaution नहीं आपड़ेगा, तो रोप stopper is the whole temporary strength of the rope from walking drum to bullard, यानि आप उसके लिए rope stopper का use करेंगे, ताकि आपकी कोई छपी न पहुंचे, what are the safety precautions to be followed when the transferring a rope from drum to bullard, रोप stopper is the temporary hold strength of the rope when transferring from a rope to bullards, ठीक है, तो रोप stopper का use करेंगे, 87 की बात कर ले है, what are the safety precautions to be followed when the surging a rope on the drum, surging मत्तम होता है कि यह देखिए, यह एक rope, यह दो रोप हुआ और वार्पिंग ड्रम हुआ, तो एक ऐसा situation हो जाता है कि पहले वाला rope tight हो जाता है और दूसरा वाला rope थोड़ा lose हो जाता है, तो यह जो यही condition होता है ना उसी को बोलते हैं surging, ठीक है, यानि दो, मानिजे कि आप पतन skull kite ओड़ाते है, तो इस तरह लपेड़ाते हैं तो इसी तरह वार्पिंग ड्रम होता है, तो वार्पिंग ड्रम दो type का होता है, टीक है, एक इधर भी रसी लप्टा रहता है, इधर भी rope लप्टा होता है, तो जब वह वार्पिंग easy to pull having part sufficient allowed to be transforming the drum number 80 की बात कर ले what are the safety precautions to be follow when lowering the rope to be the key बोल रहा है की का और तो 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 है jetty ठीक है बोल रहा है कि आप जब rope को jetty में lower करेंगे तो उस समय आपको क्या precaution लेना पड़ेगा ठीक है precaution पूछ रहा है तो इसका बोल रहा है बोलेंगे rope should be lower to a jetty in control manner यानि धीरे धीरे क्या करेंगे jetty में rope को करेंगे rope should be lower in a jetty control manner यानि धीरे धीरे करेंगे what are the safety precautions to be follow when the operating the winch जो winch हम लोग वार्पिंग ड्रम का winch हुआ या मोरिंग ड्रम का winch हुआ उसको winch operating करने में हम लोगो क्या precaution लेना पड़ेगा तो पहला होगा experience crew must be operated जो experience crew है जैसे AB हो गया बोसन हो गया उसी को ये देना चाहिए operate करने के लिए तो experience crew must be operated ठीक है when the operating of the winch crew are very attentive जो crew होना चाहिए जो पूरा attentive होना चाहिए when the operating of a winch crew are very attentive पहला होगा experience crew must be operated the winch when the winch is operative the crew is very attentive तो यह मैंने 89 भी clear कर लिया तो मैंने जो आप से पूचा था है steering system कितने type का होता है तो फटा फटा आप आप लोग comment की के देखते हैं कि कितने लोग सही जवाब देते हैं तो thank you so much for watching this video कितने जवाब देखते हैं कितने लोगर रहते हैं जवाप